Sambit Patra, अगर आपकी तरफ से लोग बार-बार ये कहेंगे कि ayodhya तो पहली झांकी है, अभी काशी-मथुरा बाकी है, वो भी तो आपको हगिया सोफिया का उदाहरण देके बताएंगे कि जैसे वहां किया वैसे यहां भी कर लेंगे।
ये किसने कहा हमारी तरफ से? मैंने तो आज हमारी तरफ से जो भी लोग हिंदुस्तान के तरफ से हमारी पार्टी के भी जो नुमाइंदे, अर्थात अगर प्रधानमंत्री को आप हमारे पार्टी के भी नुमाइंदे के रूप में देखें, वो मंच पे थे। आज संघ के सरसंघ चालक जी मंच पे थे। किसने कहा? किसी ने नहीं कहा ऐसा। तो इसलिए मुझे लगता है आज एक बहुत शुभ दिन है, आज दिवाली का अवसर है, उसमें इस प्रकार से हम विवादित बयान कि किसी ने कहा कि हम ayodhya के बाद अब काशी-मथुरा भी जाएंगे, किसी ने नहीं कहा है। और जहां तक all India personal Muslim personal law board का सवाल है और जहां तक ओवैसी जी का सवाल है, मैंने यूं ही ओवैसी जी को दाढ़ी वाला जिन्ना नहीं कहा है, वो जिन्ना ही है, उनके अंदर जिन्ना वाली सोच है और वो हिंदू मुसलमान की ही राजनीति कर सकते हैं। मगर आज हमें वो नहीं करना है, देश में आग नहीं लगाना है। आज यहाँ अंसारी जी मौजूद है, इनके पिताजी भी लड़ रहे थे, इकबाल अंसारी भी लड़ रहे थे, मगर आज मैं उनको धन्यवाद करता हूं कि शालीनता के साथ आज वो भूमि पूजन में गए, शालीनता के साथ यहां उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को एक्सेप्ट किया और कहा कि नवंबर 9 तारीख के बाद कोई लड़ाई नहीं रही। ठीक है, एक प्रक्रिया थी, वो प्रक्रिया समाप्त हो गया, हमने सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को स्वीकार किया। यही संविधान की लड़ाई होती है। और वहां आप ओवैसी को देखिए, ओवैसी जी खुद संविधान का शपथ लेने के बाद वो एक सांसद है, संविधान की दुहाई देके प्रधानमंत्री पर आक्रमण कर रहे हैं और खुद संविधान के खिलाफ बोल रहे हैं। Supreme court is not infallible, ये कहा था ओवैसी जी ने कि सुप्रीम कोर्ट से भी गलती होती है। कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट जो कि हाईएस्ट कस्टोडियन है हमारे संविधान का, उसके खिलाफ बोलना, वो तो देश को विभाजित करना चाहते हैं। जहां तक all India personal Muslim law board का सवाल है, मुझे तो लगता है उनका पूरा पर्सनल एजेंडा ही चला रहे हैं। वो भी एक तरह से जिन्ना मानसिकवाद से ही प्रेरित हैं और पीड़ित हैं। देखिए, जिस प्रकार धमकी दी जा रही है कि हम मंदिर को बनाओगे आप तो हम गिरा देंगे, मुझे लगता है इसके, इसके लिए आज एक लड़ाई का माहौल बना करके एक जनरलाइज नहीं करना चाहिए। मुट्ठी भर लोग हैं, उन मुट्ठी भर लोगों को हिंदुस्तान की जनता समझती है, पहचानती है। आज आवश्यकता है कि जो प्रधानमंत्री जी ने कहा है, ये पुनर्जागृति का विषय है।
संबित जी, आप अभी जब ये कह रहे हैं कि मुट्ठी भर लोग हैं, हर रोज उनके बयान पर प्रतिक्रिया देने के लिए आपकी पार्टी के नेताओं की पूरी कतार लगती है, फिर उनकी बातों को इतना भाव क्यों दिया जाता है अगर वो मुट्ठी भर लोग हैं और उनकी बात से कोई फर्क नहीं पड़ता तो?
हजारों लोगों ने, हजारों लोगों ने अपने जिंदगी का बलिदान दिया है। जी
दूसरा, आपने कहा हमारी पार्टी से किसी ने नहीं कहा कि ayodhya पहली झांकी है, काशी-मथुरा बाकी है। वो व्यक्ति जिन्होंने ayodhya के आंदोलन को खड़ा किया, विनय कटियार, उनसे मैंने बात की, उन्होंने दो टूक कहा कि हमारा काम ayodhya का पूरा हो गया, अब हम काशी-मथुरा की तरफ बढ़ रहे हैं। तो कैसे मान लें कि आप जो कह रहे हैं वो अलग है और कटियार जो कह रहे हैं वो अलग है?
चलिए, मैं सर मैं इसका जवाब देता हूं। देखिए, मैं बहुत स्पष्ट रूप से कह दूं, आज का दिन देखिए, बाकी दिन जब हम debate करते थे, बिल्कुल सही कहा आपने, ओवैसी जी के ऊपर अभी बहुत लंबा लेक्चर मैं खुद ही देता बैठ के, अभी मैं All India Personal Law Board के खिलाफ बहुत कुछ खुद ही कहता, मगर आज का दिन अलग है। आज के दिन बहुत ये फूंक फूंक के कदम रखने की आवश्यकता है, क्योंकि सौहार्द का विषय है। और आप देखिए, ये हिंदुस्तान की मेच्योरिटी है, ये हिंदुस्तान का परिपक्वता है कि जिस दिन जजमेंट आया, कोई एक दिन जजमेंट नहीं आया, इलाहाबाद हाईकोर्ट के जजमेंट के बाद, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद लोग कहते थे सड़क पे खून बह जाएगा, लोग कहते थे हिंदू मुस्लिमों का दंगा हो जाएगा सड़क पे, एक दंगा नहीं हुआ। यह हिंदुस्तान की खूबसूरती है और आज भी उसी प्रकार का माहौल हिंदुस्तान में रहना चाहिए। मेरे किसी एक बयान के कारण किसी एक व्यक्ति की क्षति ना हो, ना मानसिक रूप से क्षति हो और ना शारीरिक रूप से क्षति हो, यह मेरा दायित्व है। और देखिए, मैं पार्टी का आधिकारिक प्रवक्ता हूं, इसलिए अगर मैं कह रहा हूं कि जहां तक ayodhya का विषय है, बिल्कुल हमारा समर्पण ayodhya तक है। जहां तक काशी-मथुरा का विषय है, पार्टी ने ऐसा कोई निर्णय नहीं लिया है, पार्टी ने ऐसा कुछ भी विषय कहा नहीं है आधिकारिक पदों से। इसलिए मैं कृपया करके कहता, ठीक है, यहां महंत बैठे हैं, महामंडलेश्वर बैठे हैं, मैं उनके चरणों में नमन करता हूं, बड़े लोग हैं, उनके अपने विचार हैं और उनके विचार बहुत उच्च विचार हैं।
सर, आपकी पार्टी तो दो से 300 पर आ गई है, लेकिन आपकी पार्टी के नेताओं ने आज भी अदालत में स्वीकार थोड़ी ना किया है कि 6 दिसंबर को ढांचा गिरने में उनका कोई रोल था।
हाँ।
वो तो कह रहे हैं कि हम थे, सामने अचानक हो गया।